नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Nameologybyneha चैनल में। यदि आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करना और अपने वैल्यूएबल कमेंट्स देना भी ना भूलें। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि कर्क राशि वालों के लिए 2023 का साल कैसा रहने वाला है। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। साल 2023 कर्क राशि के जातकों के लिए कई बड़े परिवर्तन लेकर आने वाला है। इस साल की शुरुआत में ही शनि आपके सातवें भाव से निकलकर अष्टम भाव में गोचर करेंगे, जिसे शनि की ढैया कहा जाता है। शनि के प्रभाव से आपको मानसिक तनाव और करियर में दिक्कत आ सकती है। इस समय आप दूसरों की बातों में आकर अपनों को ही पराया कर लेंगे। कार्यस्थल पर आपके शत्रु लगातार आपको परेशान करने वाले हैं। इस साल गुरु आपके भाग्य में वृद्धि करेंगे और राहु के कारण आप कठिन से कठिन समस्या का भी हल बड़ी चतुराई से निकाल लेंगे। लाभ में विराजमान मंगल जनवरी और फरवरी माह में आपको भाइयों से सहयोग और अच्छे लाभ के मौके बनाएगा। इस समय आपके शत्रु आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएंगे। 17 जनवरी से शनि की ढैया आपको थोड़ा कष्ट देगी। इस समय दशम में विराजमान राहु पर शनि की नीच की दृष्टि जीवन में कुछ कलेश पैदा कर सकती है। केतु मंगल का षडाष्टक योग आपके लिए थोड़ा हानिकारक हो सकता है और आप चोट का भी शिकार हो सकते हैं। शनि की पंचम पर दृष्टि आपके लिए पारिवारिक तनाव का कारण बन सकती है। इस समय आपको अपनी बुद्धि से निर्णय लेने होंगे। 15 मार्च तक का यह समय सूर्य शनि युति से प्रभावित होगा और गुरु के द्वादश होने के कारण यह आपके पिता को बेहद कष्टकारी होगा। इस समय धन से जुड़े मामलों में आपको सावधानी रखनी होगी और किसी भी नए निवेश को सोच समझकर करना होगा। 13 मार्च को मंगल आपके विदेश भाव में प्रवेश करेंगे। मंगल यहाँ गुरु से केंद्र में होंगे, जो आपके लिए विदेश से लाभ के रास्ते खोलने वाला होगा। इस समय काम के सिलसिले में आपकी यात्रा आपके लिए लाभदायक सिद्ध होगी। इस माह बुध का नीच भंग राजयोग सरकारी नौकरी की तैयारी कर रहे जातकों के लिए शुभ रहने वाला है। इस समय आपकी मेहनत का फायदा आपको मिलने वाला है। 12 मार्च के बाद शुक्र भी आपके दशम भाव में गोचर कर राजयोग का निर्माण करेंगे और स्त्री जातकों के लिए सफलता के दरवाजे खोलने का काम करेंगे। इस समय कार्यस्थल पर किसी महिला सहकर्मी की मदद से आपको बड़ा प्रोजेक्ट मिल सकता है। राजनीति से जुड़े जातक महिला वर्ग को प्रभावित करने में सफल होंगे। अप्रैल में उच्च के सूर्य की युति दशम भाव में राहु बुध के साथ होगी। इस प्रभाव से आप कुछ बड़े निर्णय ले सकते हैं। फाइनेंस से जुड़े लोगों के लिए यह महीना बदलाव का महीना होगा और आपकी कहीं से बड़ी नौकरी का ऑफर भी आ सकता है। 10 मई से मंगल का कर्क राशि में गोचर होगा, जो कि मंगल की नीच राशि है। इस पूरे माह दशम भाव में राहु, गुरु और बुध की युति होगी।
इस समय मौसमी बीमारी से आपको खुद को बचाना होगा। मंगल लग्न में बैठकर शनि के साथ अशुभ षडाष्टक योग का निर्माण करेंगे। शनि और मंगल एक दूसरे से छह और आठ होकर इस अशुभ योग का निर्माण कर आपको कष्ट प्रदान करने वाले होंगे। इस समय किसी दुर्घटना से आपको नुकसान हो सकता है, वहीं भाइयों से भी विवाद संभव है। कोर्ट केस का निर्णय आपके खिलाफ जा सकता है। जुलाई अगस्त के माह में सूर्य का गोचर आपके अनुकूल होगा। आठ जुलाई को बुध का लग्न में गोचर वाणी के प्रभाव से सफलता देने वाला होगा। गुरु की धन भाव पर दृष्टि पत्नी के सौभाग्य की वृद्धि करने वाली होगी। इस समय आपकी पत्नी के माध्यम से आपको धन की प्राप्ति संभव है। सितंबर माह के मध्य में आपकी पराक्रम भाव में दशमेश और धनेश की युति आपके लिए राहत का काम करने वाली है। इस समय थोड़ी मानसिक अशांति के साथ अपनी माँ की सेहत को लेकर भी आप परेशान हो सकते हैं। साल के अंत में आपके लिए राहु और केतु का संचरण बड़ा बदलाव लेकर आने वाला है। नवंबर में लाभ और चौथे भाव के स्वामी शुक्र अपनी नीच राशि कन्या में गोचर करेंगे, जो आपके लिए कष्टकारी होगा। शुक्र केतु की इस युति इस माह आपको स्त्री जातक से कष्ट की संभावना है। किसी स्त्री के कारण आपको धनहानि हो सकती है, वहीं पत्नी के स्वास्थ्य का ध्यान रखना होगा। साल के आखिरी माह में आपके धन में वृद्धि और संपत्ति प्राप्ति के योग दिखाई दे रहे हैं। शुक्र अपनी तुला राशि में गोचर करके राजयोग का निर्माण करेंगे और परिवार में किसी मांगलिक कार्य का आयोजन हो सकता है। वहीं सूर्य भी छठे भाव में नौकरी में तरक्की और उन्नति का मार्ग प्रशस्त करने वाले होंगे। सप्तम बुध और दशम गुरु के प्रभाव से वाणी में तेज और तीव्र वृद्धि होगी, जिससे आप कठिन से कठिन कार्य को भी हल करने में सक्षम होंगे। दोस्तों, वीडियो को अपना कीमती समय देने के लिए धन्यवाद। आपको संबंधित जानकारी कैसी लगी कृपया कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखिए और इसे शेयर अवश्य करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।